बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Adaptive radiation of form and functions. रफली 300 बिलियन जो बर्ड्स हैं ना वो अब तक ज़मीन पर रह चुके हैं, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू करंट क्लासिफिकेशन अगर हम लोग देखें तो 30 ऑर्डर्स हैं, 193 families हैं, two thousand double nine genera है, 9700 जो है ना वो स्पीशीज़ जो है ना वो अब करंट क्लासिफिकेशन के मुताबिक जो है वो एग्जिस्ट कर रही हैं। ये इतनी बड़ी तादाद में जो बर्ड्स है वो बेसिकली इस बात की निशानदेही करती हैं कि थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स लगे हैं इनकी एवोल्यूशनरी अडोप्टेशंस के लिए, जिसके रद्द-अमल में जो है वो अब जो स्पीशी है ना वो एग्जिस्ट कर रही हैं। क्लियर है? जबकि ये जो स्मॉल जो नंबर है ना वो हम लोगों को उस स्मॉल फ्रैक्शन के, के बारे में बताते हैं जो कि डायनासोर्स की एज से जो है ना वो एग्जिस्ट कर रही है। क्लियर है? जबकि अर्लीस्ट बर्ड जो है ना मीजोजोइक एरा के अंदर वो more than 150 million year ago उनके पास फेदर्स मौजूद थे, ठीक है। मीजोजोइक एरा के अंदर more than 150 million years ago उनके पास क्या मौजूद थे? उनके पास फेदर्स मौजूद थे, जिसकी वजह से वो क्या कर सकते थे? फ्लाई कर सकते थे। अगर हम लोग fundamental anatomy की बात करें ना इनके कॉमन ancestor की, fundamental anatomy अगर उनके कॉमन ancestor में देखें तो उसमें बेसिकली था perching songbirds थे। उसमें क्या क्या शामिल था? Perching songbirds, robin, nocturnal forest hunter owl और aquatic divers जिसमें पेंगुइन आ जाता है, oceanic mariners जिसमें एल्बेट्रोसिस आ जाता है, shoreline waders जो कि कम गहरे पानी में रहते हैं birds, that is the plovers, and the other is the large flightless ground birds जिसमें आ जाता है ऑस्ट्रिच, ठीक है। ये सारे के सारे कहाँ से हुए हैं? कॉमन ancestor की fundamental anatomy अगर हम लोग देखें तो हम लोग इस तरह के जो है वो बर्ड्स स्टडी करते हैं। अब बर्ड्स रेंज अगर साइज़ के हवाले से देखें ना, 2 ग्राम से लेकर 1 लाख ग्राम तक इनका साइज जाता है। कम से कम साइज़ है हमिंग बर्ड का, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा साइज़ है ऑस्ट्रिच का। किसका साइज़ है? ऑस्ट्रिच का। क्लियर है? अब नेक्स्ट देखते हैं adaptive radiation से क्या मुराद है। हमारा, हमारा टॉपिक है adaptive radiation of form and function के किस तरह से adaptive radiation की वजह से फॉर्म और फंक्शन में अडॉप्टेशन आई है। अब adaptive radiation क्या है जी? जब बर्ड्स की डाइवर्सिटी हो जाए, क्यों बर्ड्स की डाइवर्सिटी हो जाए? एवोल्यूशन की वजह से। और एवोल्यूशन कहाँ पे हुई है? वेरिड स्पीशीज़ के अंदर। और वो मुख्तलिफ जो स्पीशीज़ है ना वो इख्तियार किए हुए हैं डिफरेंट इकोलॉजिक्स और बिहेवियर्स को। और इस सारे प्रोसेस को हम लोग किसका नाम देते हैं? adaptive radiation का नाम देते हैं। क्लियर है?
रिपीट कर रही हूँ, diversity of birds, birds की बहुत बड़ी तादाद, वो क्यों है? Is it due to evolution. क्या हुआ है? Evolution हुई है। कहाँ पे evolution हुई है? ऑफ वेरिड स्पीशीज़, मुख्तलिफ स्पीशीज़ के अंदर, और वो मुख्तलिफ स्पीशीज़ अडॉप्ट किए हुए हैं डिफरेंट मुख्तलिफ इकोलॉजिक्स और बिहेवियर्स को। इस सारे प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? Adaptive radiation का नाम लेते हैं। अब बिल की साइज और बिल की जो शेप है वो तब्दील होती है उसके मुताबिक जिस तरह के वो फूड हासिल कर रहे हैं। Bill size and bill shape change in relation to types of food eaten as well as leg length. और जो लेग जो लेंथ है ना उसमें भी तब्दीली आती है उस रिलेशन के मुताबिक जिसमें वो रह रहे हैं। जैसे कि कुछ बर्ड्स हैं वो पर्चिंग प्रोसेस करते हैं, कुछ टेरेस्ट्रियल लोकोमोशन इख्तियार करते हैं। बिल्कुल इसी तरह विंग शेप भी तब्दील होती है in relation to pattern of flight. जिस तरह का फ्लाइट के पैटर्न में तब्दीली आती है इस तरह विंग शेप में भी तब्दीली रूनुमा होती है। अब इसके हम लोग फर्दर एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि सिंगल एंसेस्ट्रल स्पीशी। क्या सिंगल एंसेस्ट्रल स्पीशी किसकी? शोर बर्ड्स की। Single ancestral species of shore birds evolve हुई है aerial pirates से, जिसकी एग्जांपल है स्कीस, ठीक है, प्लंगिंग डाइवर्स जिसमें कि गोताखोर जो बर्ड्स हैं that is terns, and the other is host of waders. Waders का मतलब होता है जो कम गहरे पानी के अंदर बर्ड्स रहते हैं। There are many other examples, इसमें आ जाती है सैंड पाइपर्स आता है, plover, tern, stilts, jacanates, snipes, godwits, woodcocks and curlew, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है? होस्ट ऑफ वेडर्स है। तो ये यहाँ इससे क्या इवॉल्व हुआ है? Single ancestor species of shore birds, ठीक है। Each with characteristic leg length, हर एक की लेंथ में फ़र्क है, हर एक की शेप में फ़र्क है, बिल शेप में और विंग शेप में डिफरेंस नजर आता है according to their habitat and according to their behaviour in ecological environment. Clear है? अब लेग लेंथ, बिल लेंथ और शेप कर्वेचर्स ये क्या है? वेरिड है, जैसे जैसे हैबिटेट क्या, जिस जिस हैबिटेट में क्या हुए हैं, ऑक्यूपाई किए हैं। अब शोर बर्ड्स, बर्ड्स में ना सिर्फ ये स्पीशीज बल्कि ये स्पीशीज बल्कि और भी आती हैं, जैसे कि grouse like sand, sand grouse like seed snipes हैं, एरियल, एरियल प्राइटिन कॉलिस है, गुल्स, स्किमर्स है और डीप वाटर डाइवर्स है, जिसकी एग्जांपल है प्यूफिन्स। ये सारे के सारे ऑर्डर कैराडीरियोफॉर्मी से बिलोंग करते हैं। कहाँ से बिलोंग करते हैं? ऑर्डर कैराडीरियोफॉर्मी से बिलोंग करते हैं। तो इसमें बेसिकली था यही कि बिल शेप, बिल लेंथ और bill curvature as well as leg length किस पे डिपेंड करती है? उस हैबिटेट के ऊपर रह रही है जिसमें वो एग्जिस्ट कर रहे हैं।
क्लियर है? अब हम लोग जो है वो नेक्स्ट मूव करते हैं कि मुख्तलिफ तरह की जो डाइट है ना मॉडर्न बर्ड्स में, उसमें क्या क्या शामिल है जी। Diets of modern birds include buds, fruits, nectar, seeds, invertebrates of all sizes as well as vertebrates of many kinds. Vertebrates में आता है कैरियन, मतलब कि दिस इज कैरियन्स है, फ्रूट से वो खुराक हासिल करते हैं, इंसेक्ट से ये नॉरिश करते हैं बहुत ज़्यादा मेजोरिटी ऑफ बर्ड्स। क्लियर है? ख़ास तौर पर अगर हम बात करें ना पैसेरिन लैंड बर्ड की, जो कि अडॉप्टिव होता है कि वो आसानी से जो है वो फ्लावरिंग प्लांट्स को जो है फ्लावरिंग प्लांट्स के साथ मिलकर या उनसे नेक्टर्स के ज़रिए जो है वो खुराक को हासिल कर ले, और इसके साथ साथ वो एसोसिएटेड इंसेक्ट्स से भी जो है वो ताल्लुक़ कायम किए होते हैं फॉर देयर फीडिंग बिहेवियर। अब कुछ जो बर्ड्स होते हैं ना वो स्पेशलाइज्ड होते हैं, यानी कि वो हर्बीवोरस होते हैं। अपेरेंटली अगर हम लोग देखें तो मैमल्स जो थे ना वो मैमल्स जो थे ना मैमल्स की जगह जो है ये बर्ड्स ने ऑक्यूपाई कर लिया था और वो आसानी से जो है ना वो ग्रास से अपनी खुराक हासिल करने लगे थे। कहाँ से खुराक हासिल करने लगे थे? ग्रास से, और इसके साथ साथ ब्राउजिंग नीच से। अब न्यूजीलैंड के अंदर जब मैमल्स की एब्सेंस थी, न्यूजीलैंड में मैमल्स की एब्सेंस थी, तो उसके नतीजे में बहुत ज़्यादा जो स्पीशीज़ थी ना फ्लाइटलेस हर्बीवोरस की स्पीशीज़ जो है वो इवॉल्व हुई। हर्बीवोरस फ्लाइटलेस स्पीशीज़ में जैसे कि मॉइस है, ये क्या है, एक फ्लाइटलेस बर्ड है। वो इसकी स्पीशीज़ कहाँ पे इवॉल्व हुई थी? न्यूजीलैंड के अंदर, जब क्या था मैमल्स की गैर मौजूदगी थी। उसके नतीजे में ये किसको खाना शुरू हो गए थे? हर्ब्स को। अब इनके अंदर लॉन्ग कॉम्प्लेक्स डाइजेस्टिव ट्रैक था। अब कॉम्प्लेक्स डाइजेस्टिव ट्रैक के लिए ज़रूरी था ग्रीन लीव्स, ठीक है। अब जब इन्होंने ग्रीन लीव्स खाए तो ऑटोमेटिकली इनका क्या हुआ, ये आसानी से आहिस्ता आहिस्ता जो थे ना ये लीव्स को जो है ना वो इनका digestive system plant digestive plant matter को ना ये आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो हजम करते थे। अब जब कि इनके डाइजेस्टिव सिस्टम हैवी था, स्ट्रॉन्ग था, उस उसके साथ साथ जो थे ना इनके अंदर जो फ्लाइंग एबिलिटीज़ थी ना वो उसमें लिमिटेशन पाई गई। क्या कि फ्लाइंग एबिलिटीज़ में क्या हुई, लिमिटेशन पाई गई, जैसा कि बहुत ज़्यादा और भी एवियन हर्बीवोरस में भी इस तरह से है। अब ये फ्लाइटलेस हुए, लेकिन ये क्या थे, ये हर्बीवोरस थे। क्लियर है? तो ये बेसिकली किसको रिप्रेजेंट कर रहा है कि जिस तरह से इनका हैबिटेट होगा उसी के अकॉर्डिंग ही ये जो है खुराक जो है वो हासिल करेंगे। अब corresponding to a diversity of diet, बहुत ज़्यादा डाइट की डाइवर्सिटी होने की वजह से, जैसे कि मैंने कहा bird, birds, fruits, nectar, seeds and then many others, ठीक है। तो डाइवर्सिटी ऑफ डाइट है और डाइवर्सिटी ऑफ बिल्स है, ठीक है, उनको खाने के लिए। अब बर्ड जो बिल है ना वो एक की अडॉप्टेशन है फीडिंग की। जिस तरह से बर्ड की बिल होगी उस तरह से वो जो है ना वो फीडिंग जो है ना वो बिहेवियर इख्तियार किया होगा। आगे नेक्स्ट बात करते हैं लैंड कॉर्निवोरस के हवाले से।
ये जो लैंड कार्निवर्स है ना, इसमें ईगल, हॉक, फॉल्कन्स, ऑयल, इनके पास स्ट्रॉन्ग हुक्ड बीक्स होती हैं। आपने ईगल को अगर ऑब्जर्व किया होगा तो हैव स्ट्रॉन्ग हुक्ड बीक्स, ठीक है, जिसके ज़रिए से वो आसानी से जो है ना वो गोश्त को चीर फाड़ कर लेते हैं, ठीक है, क्या कर लेते हैं। और सन्यू भी is a is just like a flesh, just like गोश्त टाइप, ठीक है। तो बेसिकली इसमें क्या है, उनके पास क्या मौजूद है, हुक्ड बीक्स मौजूद है, जिसकी मदद से वो आसानी से क्या कर लेती हैं, टीयर फ्लैश कर लेती हैं। डक की बात करें ना तो उनके पास ब्राउड फ्लैट बिल है। क्या है, ब्राउड फ्लैट बिल है, जो कि सूटेबल होती है कि वो आसानी के साथ जो है ना वो स्ट्रेनिंग कर सके, यानी कि मड की जो है ना गारे में से छांटी करके अपनी खुराक को जो है वो आसानी से जो क्या कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को और मज़ीद अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। This is the golden eagle है बेसिकली। तो इसमें आप लोग देखेंगे इसकी कैसी आप लोगों को बीक नज़र आ रही है, आप लोगों को किस तरह से बील नज़र आ रही है, अकॉर्डिंग टू देयर इन्वायरमेंट या अकॉर्डिंग टू देयर डाइट। उनके पास स्ट्रॉन्ग हुक्ड बीक है। क्या है, स्ट्रॉन्ग हुक्ड बीक है, जिसकी वजह से आसानी से जो है वो फ्लैश हासिल, टीयर फ्लैश को टीयर कर सकती हैं और सनियों को टीयर कर सकती हैं। नेक्स्ट अगर मैं आपको example the, that is the duck. Duck में आप लोग ये देखेंगे, ये देखिए इस, इसने क्या करना है, दिस इज दी बिल। तो इसने आसानी से जो है ना वो मड में से जो है ना वो अपनी खुराक को हासिल कर लेती है स्ट्रेनिंग के ज़रिए, छानने के ज़रिए। क्लियर है, इस बिल की मदद से। तो जिस तरह की बिल है उसी तरह से जो है उनकी जो है ना फूड की में मॉडिफिकेशन है। आगे अगर लोग बात करें ना वुड पिकर की, किसकी, वुड पिकर की, तो इसकी चीज़ें लाइक बिल है जो कि सूटेबल होती है कि आसानी से जो है ना वो दरख्तों में की ब्रांचों से जो है ना वो इंसेक्ट्स को कैप्चर कर लें और खुराक को हासिल कर लें। कैसी बिल है इनकी, चीज़ल लाइक बिल है। क्लियर, किसकी, वुड पिकर की। नेक्स्ट जी मेरीन, मेरीन प्रीडेटर्स की बात करें, जिसकी एग्जांपल है पेंगुइन्स की और कोर्मोरेंट्स की। इनके पास बिल होती है लेकिन इनके पास कर्व्ड प्रोजेक्शंस होती हैं। क्या होता है, कर्व्ड प्रोजेक्शन होते हैं, जो कि आसानी से डायरेक्ट जो है ना वो, वो फिश को अपनी एसोफेगस में लेके जा सकते हैं। मेरीन प्रीडेटर्स इसमें किसकी एग्जांपल है, पेंगुइन्स की और कॉर्मोरेंट्स की। इनके पास क्या मौजूद है, कर्व प्रोजेक्शन मौजूद है, जो कि डायरेक्टली फिश को जो है ना अपनी एसोफेगस में लेकर चले जाते हैं। अब मुख्तलिफ तरह की लेंथ, बिल लेंथ और उनके कर्वेचर्स शोर बर्ड बिल के वो डिटरमाइन करते हैं उनके प्रे को, कि जो कि आसानी से जो है ना वो मड से जो है वो हासिल कर लेते हैं।
आगे आ जाता है जी नेक्टर फीडर्स की बात करें तो उसमें हमिंग बर्ड आ जाता है। क्लियर है, जिस जो कि सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड है। इसने प्रोब करना है लॉन्ग थिन बिल को। किसको करना है? लॉन्ग थिन बिल को, एक किसमें? एक फ्लोरल नेक्टर चैम्बर के अंदर। और इस तरह से वो खींच लेगा नेक्टर को अपनी ट्यूब्ड टंग टिप्स की मदद से। ट्यूब टंग टिप्स की मदद से क्या करेगा? नेक्टर को ले लेगा। कहाँ से नेक्टर को ले लेगा? फ्लोरल नेक्टर चैम्बर से। किसकी मदद से? एक लॉन्ग थिन बिल की मदद से। क्लियर है? अब इनकी जो बिल्स होती है ना वो टेंड रुझान रखती हैं कि वो मैच कर सके लेंथ से और कर्वेचर से, और उस कर्वेचर से जो कि प्रेफर्ड फ्लावर्स हैं, यानी कि वहाँ से उसको कुछ ना कुछ नेक्टर मिले तो सही ना, तो जो इनकी बिल है उसका स्ट्रक्चर भी वैसा ही होता है according to the preferred flowers curvature and length. Clear है? और इस तरह से वो इन टर्न वो डिपेंड होते हैं हमिंग बर्ड यानी कि बर्ड्स के ऊपर कि वो पोलिनेशन करवा लें। क्लियर? इस तरह से जो है ना वो एक कंबाइंड रिलेशनशिप भी होता है। बर्ड्स भी कुछ ना कुछ अपने फ़ायदे हासिल करते हैं और इस तरह प्लांट को भी क्या हो जाता है, पोलिनेशन में मदद मिल जाती है। क्लियर? हमिंग बर्ड क्या कर रहा है, अपनी बिल को इस्तेमाल कर रहा है कि वहाँ से नेक्टर हासिल करने के लिए, और इन टर्न क्या हो रही है, पौधे, पौधों को क्या मिल गया पोलिनेशन में। अब जो एवियन जो ब-, बिल है ना वो ज़्यादा रिज्ड नहीं होती, लेकिन बर्ड्स है ना वो आसानी से फ्लेक्स कर सकते हैं और बेंड कर सकते हैं अपने अपर हाफ को, बिल के अपर हाफ को आसानी से फ्लेक्स भी कर सकते हैं और इसको बेंड भी कर सकते हैं। एक ऐसी एबिलिटी है जिसको हम लोग क्रैनियल काइनेसिस का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं? क्रैनियल काइनेसिस का नाम देते हैं। Here's are the different structures that you can see. ये देखिए, ये डिफरेंट बिल है, ये मैंने रफली स्ट्रक्चर ड्रा किया है जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग। आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि ये जो यूरेशियन कर्ल्यू है, यूरेशियन कर्ल्यू है, इसने क्या करना है जी, इसकी भी एक डिफरेंट ही हैबिटेट है, डिफरेंट ही इसकी खुराक है। ये मुख्तलिफ जो बिल लेंथ्स है ना वो इस काबिल हैं कि वो शोर बर्ड्स को कि आसानी से जो है वो मुख्तलिफ वेरियस डेप्थ के ऊपर जो मड, मड से खुराक हासिल करें और साथ साथ सैंड से भी जो है अपनी खुराक को हासिल कर सकती हैं। अगर मैं यहाँ बात करूँ ना ये लिटिल प्लवर की, दिस इज दी, मैंने जस्ट ये लिखा मेंशन नहीं किया, this is the little plover. इसने क्या करना है, फीड को हासिल करना है स्मॉल इनवर्टिब्रेट से। ये कहाँ से हासिल कर रहा है? स्मॉल इनवर्टिब्रेट से अपनी खुराक को हासिल कर रहे हैं। मेनली सरफेस पिकिंग है, यानी कि इसने क्या करना है, आसानी से सरफेस के ऊपर से जो है ना वो अपनी शॉर्ट बिल की मदद से अपने इनवर्टिब्रेट्स के जरिए जो है वो खुराक को हासिल कर लेनी है। This is the example of the plover. Clear है?
plover. Next अगर मैं एग्जांपल दूं आपको कॉमन रेड शैंक की, किसकी? कॉमन रेड शैंक की, दैट इज दी हेयर। यहाँ पे ये देखिए जी, ये इसने क्या करना है, न सिर्फ कॉमन रेड शैंक बल्कि और भी बहुत ज़्यादा वाइडर्स जो कि मॉडरेट बिल लेंथ रखते हैं। इसकी क्या है, एक मॉडरेट बिल लेंथ है। इसने जो है ना टॉप फोर सेंटीमीटर सबस्ट्रेटियम के टॉप फोर सेंटीमीटर में से जो है ना वो अपनी खुराक को हासिल करना है। किसने? रेड शैंक ने और बहुत ज़्यादा दूसरे वेडर्स ने। क्लियर? अब इसने बिल्कुल सरफेस के ऊपर से और इसने जो है ना वो मड के सिर्फ अपर वाले फोर सेंटीमीटर से अपनी खुराक को हासिल कर रही है। अल्लाह पाक ने तकसीम भी रख दी हुई है ना। अब ये एक छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिससे अल्लाह पाक की जो है ना वो कुदरत की इंसान तारीफ़ कर, कर करने को खुद ही दिल चाहता है। अब नेक्स्ट है जी, और भी बहुत ज़्यादा ना सिर्फ ये कि ये अपर फोर सेंटीमीटर से, से सबस्ट्रेटियम से जो है ना वो खुराक हासिल कर सकता है, बल्कि ये है कि इसमें उसकी खुराक में वॉर्म्स हो सकते हैं, बाइवाल्स हो सकते हैं और क्रिस्टेशिया भी हो सकते हैं। और अगर हम नेक्स्ट बात करें कर्लियो की, जिसमें आ जाता है दिस इज दी, ये लॉन्ग बिल्ड बर्ड है जिसमें कर्लियो, ये एग्जाम्पल है इसकी। इसके पास क्या है जी, लॉन्ग बिल्ड बर्ड है। कर्लियो की भी लॉन्ग बिल्ड बिल्ड बर्ड्स होते हैं और साथ गुड वीड्स की भी है। इससे क्या करना होता है, इसे डीप ब्यूरो में से ना अपने प्रे को हासिल करना होता है। उसका प्रे लेग वॉर्म्स भी हो सकता है। तो जिस तरह की चूंच है, जिस तरह की बिल है, उसी के अकॉर्डिंग जो है ना उनकी जो है ना फीड हैबिट है, फूड को उन्होंने गेन उसी हिसाब से ही करना होता है। क्लियर? आगे हम लोग जो है वो मज़ीद जो है वो बात करते हैं बोन कॉन्फ़िगरेशन के हवाले से कि किस तरह से जो है ना वो बिल, जा और प्लेटल प्लेटल रीजन जो है ना वो एक ज़बरदस्त किस्म से डिज़ाइन है according to the their requirement. अब एवियन बिल मैंने कहा रिजिड भी नहीं है, ठीक है, बर्ड्स फ्लेक्स भी कर सकते हैं और बेंड भी कर सकते हैं। और इस प्रोसेस को हम लोग किसका नाम देते हैं, cranial kinesis का नाम देते हैं। अपर, अब ट्रेबिक्यूला क्या है जी, ये एक अपर मैंडिबल या फिर मैक्सिला जो कि फ्लैटेंड है, होलो है और बहुत ज़्यादा इसके अंदर बोनी कोन रीइंफोर्स है जो कि इंटरनली जो है ना कॉम्प्लेक्स सिस्टम को बोनी एक्सट्रूड्स देता है, एक ज़बरदस्त किस्म का उसको स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, दैट इज दी ट्रेबिकुला। क्लियर है? रिपीट कर रही हूँ, ट्रेबिकुला बेसिकली क्या है, इसमें अपर मैंडिबल या मैक्सिला, ये क्या है, एक फ्लैटेंड होलो और बोनी कोन है जो कि रीइंफोर्स्ड करती है, जो कि इसको इस काबिल करती है, मजबूती प्रोवाइड करती है इंटरनली। किसकी मदद से इसने प्रोवाइड करना होता है कि बोनी स्टड्स का एक complex system, by complex system of bony studs. Studs एक कह लें एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर, ठीक है, बोनी स्टोर्स का एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम के ज़रिए जो है ना वो इंटरनली जो है ना उसको स्ट्रॉन्गनेस प्रोवाइड करता है। और इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम ट्रेबिक्यूला का नाम देते हैं। ये जो स्टड्स हैं, ये जो फैशन है, ये जो तरतीब है, वो बिल को जो है ना वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देती है एज़ कंपेयर टू दी उन बिल के जो कि लिटिल वेट रखती हैं। क्या रखती हैं? लिटिल वेट रखती हैं। ये ट्रेबिकुला का स्ट्रक्चर क्या कर देता है, बिल को जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देता है और इसका लिटिल वेट कर देता है। होलो बिल की निस्बत ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं और इसके साथ साथ इनका वेट भी क्या होता है, वो कम होता है। क्लियर है? अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं, ये दोनों के दोनों जो जबड़े होते हैं ना, इनके पास एक होर्नी शीट होती है जिसको हम लोग रेम्पोथिका का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं? दोनों के दोनों जो जबड़े होते हैं वो किससे कवर होते हैं? एक होर्नी शीट के साथ या फिर रेम्पोथिका के साथ कवर होती है। अब इन्होंने क्या करना है, इस रेम्पोथिका ने होर्नी शीट ने हेल्प करनी है कि कटिंग हो सके एड्स की। इसकी एग्जांपल है बॉम्बाइज। बॉम्बाइज के अंदर भी क्या मौजूद है? तेज़ ज़बरदस्त किस्म के कटिंग एड्स मौजूद है। अगर हम लोग अगर एग्जांपल लेंगे मार्जिन मार्जिन सेरिस की, तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा जो है ना टूथ लाइक जो है ना सेरिएशंस मौजूद होती है। जैसे हमारी आरी है ना, तो उसमें दंदाने मौजूद होती है ना, दंदानदारी मौजूद होती है। बिल्कुल इस तरह जो है ना इनमें भी जो है इस तरह से क्या होती है, सेरिएशंस मौजूद होती हैं, न्यूमरियस बहुत ज़्यादा टूथ लाइक सेरिएशन मौजूद होती हैं। क्लियर है? और मजीद हम लोग देखेंगे तो वेल डेवलप्ड नोचेस, जैसे गिरा ही नहीं होती हैं, जैसे फाल्कन है और ट्यूकान्स हैं, इसमें जो है वो वेल डेवलप्ड नोचेस मौजूद होती हैं। ये सारे के सारे हेल्प कर रहे हैं उनको खुराक हासिल करने में। क्लियर है? अब वुड वुड कुक्स की एग्जांपल देखें ना, तो वो ओपन कर सकता है बिल का टिप को। वुड कुक्स के में क्या एबिलिटी है कि ये ओपन कर सकता है अपनी बिल की टिप को, ताकि आसानी से जो है वो मड में से ग्रैस्प कर सके अर्थवर्म को। अब वैरायटी ऑफ बिल फॉर्म जो है ना वो इवॉल्व हुई हैं adaptive radiation के प्रोसेस की वजह से। इस तरह हवाइयन जो है ना हनी क्रीपर्स में भी हम लोगों ने देखा कि जहाँ पे जो है ना अपेरेंटली इवॉल्व हुए थे स्मॉल फिंचेस की फ्लॉक्स, फ्लॉक्स बहुत बड़े झुरमुट को कहते हैं, वहाँ से इवॉल्व जो कि स्ट्रेट थे पैसिफिक ओशन से, जो कि कहाँ से निकले हुए थे? पैसिफिक ओशन से। और पैसिफिक ओशन कहाँ मौजूद है? एशिया में और नॉर्दर्न अमेरिका में, मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो की बात है। क्लियर है? अब अब नेक्स्ट बात करते हैं कि फिंचेस के हवाले से। ये जो हवाई फिंचेस में बेसिकली क्या था, ये लैंडफॉल थी किसके ऊपर? हवाईयन आइलैंड के ऊपर, और बाद में ये फ्लोरिश हुई और इसके बाद फैल गई आर्चिपेलागो पे। ठीक है, अब आइसोलेटेड जो पॉपुलेशन थे उसने चेंज कर दिए थे जेनेटिक कंपोजिशन को और इसके साथ साथ अपेयरेंस को। सबसे पहले इन इंटरसेप्टिबिलिटी अपेयरेंस में तब्दीली आई, ठीक है, इंटरसेप्टिबिलिटी भी मतलब कि पहले जो है ना वो इतना गौर फिक्र ना किया, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो कॉन्सिक्वेंस बिल्कुल वाज़ेह जो है ना उनके ऊपर जो है ना ये जेनेटिक कंपोजिशन और अपीयरेंस में तब्दीली हम लोगों को नज़र आई। ठीक है, अब ये जो अचानक सा अजीबो गरीब से जो चेंज है ना, सबटिल चेंज था, bill shape, bill size, उसने इस बात की निशानदेही की कि प्रोलाइफ्रेशन हुई है और इसके साथ साथ जो है ना इनकी बिल टाइप्स भी मुख्तलिफ हुई हैं और रिलेट कर रही थी इनकी बिल टाइप्स, bill shape और बिल लेंथ इनके फीडिंग बिहेवियर के मुताबिक। क्लियर है? अब अगर हम लोग ये सारे के सारे क्या थे फिंचेस के मुताबिक। अब अगर heavy gross beak like bills की बात करें, किसकी? ग्रॉस बीक लाइक बिल्स की बात करें तो उनके अंदर ये एबिलिटी है कि वो लार्ज लेग्यूम सीड्स को क्रैक कर सकती हैं, उनको तोड़ फोड़ सकती हैं, ठीक है। अब हैवी ग्रॉस बीक बिल से लेकर लॉन्ग सिकल लाइक बिल तक, जिसमें आ जाती हैं सिपिंग नेक्टर आ जाती हैं, जो कि सिकल से ही मुराद है कि इन्होंने क्या करना है, सिपिंग करना है, नेक्टर लेना है फ्लावर से, ठीक है। या फिर जो है प्रोबिंग बार क्राइवेसिस, जो कि।